हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने Bihar daroga प्रारंभिक परीक्षा 2021 के लिए जो Superfast revision जो सीरीज स्टार्ट कर रखा है, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए आज हम लोग देखेंगे Revision Set 12। इससे पहले कि ऑलरेडी सेट Revision Set 11 तक अपलोडेड है, साथ ही साथ क्विक रिवीजन का भी सेट अपलोडेड है और, अ, काफ़ी ऐसे सेट्स, अ, ऐसे भी अपलोडेड है जिसमें चारों ऑप्शंस को, अ, बखूबी एक्सप्लेन किया गया है, तो आप वो भी जाकर देखिए, वो आपके लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। साथ ही साथ जो हम लोगों ने घटना चक्र का जो सीरीज स्टार्ट रख कर रखा है वो भी आप लोगों को, अ, काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा, क्योंकि आप लोगों को पता ही होगा कि घटना चक्र एक ऐसी बुक है जिससे ऑलमोस्ट सारे एग्जाम का 60% से ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो कवर हो जाता है। अभी घटना चक्र एक दो दिन से मैं, अ, वीडियो नहीं लेकर आ पा रहा हूं कुछ कारणवश, अ, जल्द ही आप लोगों को घटना चक्र अवेलेबल करवा दिया जाएगा। लेकिन इससे पहले मध्यकालीन भारत, आधुनिक भारत हम लोगों ने ख़त्म कर रखा है। अभी हम लोग, अ, भारत का भूगोल और भारतीय राज्य व्यवस्था की ओर आगे बढ़े हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला जो हैं ने अंतर्राष्ट्रीय संसदीय संघ और किस देश की संसद द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित संसद के वक्ताओं का पांचवां विश्व सम्मेलन के आभासी मोड में भाग लिया है। तो वह जो हुआ था ऑस्ट्रिया और जिनेवा के संसद के द्वारा हुआ था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी ऑस्ट्रिया। अगर यहाँ जिनेवा भी ऑप्शन में रहता तो ऑस्ट्रिया और जिनेवा दोनों आंसर होता। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा जो है वो सुमेलित नहीं है, यह पूछ रहा है। वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम 1972 सुमेलित है, जल परीक्षण अधिनियम 1977 सुमेलित है, गंगा कार्य योजना 1981 सुमेलित नहीं है, क्योंकि गंगा कार्य योजना आप लोगों को याद होगा कि 1985 में शुरू हुआ था। वहीं अगर नमामि गंगे अभियान पूछ रहे तब वो 2016 में शुरू हुआ था। नेक्स्ट है हमारा कि विश्व, अ, मानवतावादी दिवस जो है वो हर साल किस तिथि को मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है उनतीस, 19 अगस्त को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी 19 अगस्त को। नेक्स्ट है हमारा कि विशालकाय बुद्ध की प्रतिमा जो कि यूनेस्को की धरोहर स्थल है, 1940 के दशक के बाद पहली बार बाढ़ के पानी से घिर गई है। यह विशालकाय बुद्ध प्रतिमा जो है वो निम्न में से किस देश में स्थित है? तो यह कौन से देश में स्थित है? यह जो है वो चीन में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी चीन में स्थित है। नेक्स्ट है हमारा कि अलमाटी बांध जो है वो किस नदी पर है? तो अलमाटी बांध जो है वो कृष्णा नदी पर है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी कृष्णा नदी पर है। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किस संस्था ने सुरक्षा के लिए एक ड्रोन आधारित निगरानी प्रणाली शुरू की है? तो यह किस संस्था के द्वारा किया गया है? यह इंडियन रेलवे के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Indian railway. Next है हमारा कि निम्नलिखित में से किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने भारत में कोरमो जॉब्स नाम का एक रोजगार एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो यह किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है? गूगल के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए गूगल के द्वारा।
नेक्स्ट है हमारा कि दूसरे कार्य हेतु त्रिनिदाद और टोबैगो गणराज्य के प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह किनको नियुक्त किया गया है? यह नियुक्त किया गया है कीथ रेलवे को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Keith Railway. Next है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, कह रहा है कि भारत को उष्ण कटिबंधीय और उपोष्ण कटिबंध में विभाजित करने के लिए आधार के रूप में मानी गई जो समताप रेखा है वो कौन है? तो वो समताप रेखा है अठारह डिग्री सेल्सियस। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी अठारह डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किस बैंक ने तुरंत बचत खाता खोलने के लिए एक डिजिटल पहल डीजी गो लॉन्च किया है? तो डीजी गो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? लक्ष्मी विलास बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Lakshmi Vikas bank. Next है हमारा कि लोकहित मुकदमे यानी कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की संकल्पना का प्रारंभ कहाँ हुआ था? तो यह कहाँ हुआ था? यह हुआ था यूनाइटेड स्टेट्स में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C United States में। नेक्स्ट हमारा कि मिलिंद पन्हो राजा मिनांडर और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? तो यह किसके, ये राजा मिनांडर और बौद्ध भिक्षु जो नागसेन था उसके मध्य के संवाद के रूप में है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए नागसेन। यही कभी-कभी ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि मिलिंद पाहो जो था वो किसके द्वारा लिखी गई थी? तो नागसेन के द्वारा लिखी गई थी। और नाग <clears throat> नेक्स्ट हमारा कि निम्नलिखित में से किससे कुपोष कुपोषण होता है? तो कुपोषण किससे होता है? अति पोषण से तो कुपोषण नहीं हो सकता है, अल्प पोषण से हो सकता है और असंतुलित पोषण से भी हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी दो और तीन दोनों से। नेक्स्ट है हमारा ये निम्नलिखित में से कौन से आ, कौन सा उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध में लिखा हुआ महत्वपूर्ण ऐतिहासिक उपन्यास है? तो यह कौन है? यह है दुर्गेश नंदिनी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B Durgesh Nandini. Durgesh Nandini के रचनाकार कौन थे? तो बंकिम चंद्र चटर्जी। नेक्स्ट है हमारा कि आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सा है? तो आरंभिक वैदिक साहित्य में जो सर्वाधिक वर्णित नदी है वो है सिंधु नदी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए सिंधु नदी। वहीं आपसे अगर पूछ ले कि वैदिक काल में सबसे पवित्र नदी कौन सी मानी गई थी, तब आपका आंसर हो जाएगा सरस्वती नदी। नेक्स्ट है हमारा कि रेडियो तरंगों के विक्षेपण के लिए वायुमंडल के निम्नलिखित स्तरों में से कौन सा स्तर जो है वो उत्तरदायी है? तो कौन सा स्तर उत्तरदायी है? यह है आयन मंडल यानी कि आयनोस्फीयर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट हमारा कि भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा पारिस्थितिकी उष्ण स्थल माना जाता है? तो कौन माना जाता है? पश्चिमी घाट माना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पश्चिमी घाट। नेक्स्ट हमारा कि निम्नलिखित में से किस मूर्तिकला में सदैव जो है हरित स्तरित चट्टान का प्रयोग माध्यम के रूप में होता है? किसमें होता है? यह गंधार मूर्तिकला में होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी गंधार मूर्तिकला। नेक्स्ट हमारा कि भारत के संविधान के अनुसार जिला न्यायाधीश अभिव्यक्ति के अंतर्गत सम्मिलित नहीं होगा। तो भारत के संविधान के अनुसार जिला न्यायाधीश जो है वो अभिव्यक्ति के अंतर्गत सम्मिलित नहीं होगा कौन? तो यह नहीं होगा अधिकरण न्यायाधीश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अधिकरण न्यायाधीश जो है वो सम्मिलित नहीं होगा।
नेक्स्ट है हमारा कि गेहूं की अच्छी खेती के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परिस्थिति जो है वो समुच्च आवश्यक है? तो कौन सा आवश्यक है? मध्यम ताप और मध्यम वर्षा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी फसल जो है वो बराक घाटी की महत्वपूर्ण फसल है? तो बराक घाटी की महत्वपूर्ण फसल है चाय। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी चाय। नेक्स्ट है हमारा कि लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण क्या है? तो इसके गंध का कारण सल्फर यौगिक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सल्फर यौगिक। नेक्स्ट है हमारा कि पीत पिंड कहाँ पाई जाने वाली कोशिकाओं की संहति है? तो यह जो है वो अग्नाशय में पाई जाने वाली है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अग्नाशय में। नेक्स्ट है हमारा कि लौंग का तेल का निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख घटक है? तो लौंग के तेल का यूजेनॉल एक प्रमुख घटक है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B eugenol. Next हमारा कि निम्नलिखित में से किस एक का अधिकतम ईंधन मान होता है? तो अधिकतम ईंधन मान किसका होगा? हाइड्रोजन को। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा गया है। नेक्स्ट है हमारा कि शक्ति, ये 32 बिट माइक्रो प्रोसेसर को निम्न में से किस प्रौद्योगिकी संस्थान के द्वारा विकसित किया गया है? तो इसको किसके द्वारा विकसित किया गया है? आईआईटी मद्रास के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A IIT Madras के द्वारा। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित वक्तत्वों में से कौन सा एक वक्तत्व जो है वो अशोक के प्रस्तर स्तंभों के बारे में गलत है? यहाँ पूछ रहा है कि गलत कौन है, यह पूछ रहा है। इन पर बढ़िया पॉलिश है, ये तो सही है, ये अखंड है, ये भी सही है, स्तंभ का सॉफ्ट सुंडाकार है, ये भी सही है, ये स्थापत्य संरचना के भाग है, ये गलत है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन से स्थान जो है वो कागज विनिर्माण उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो कागज विनिर्माण उद्योग के लिए यमुनानगर प्रसिद्ध है, गुवाहाटी भी प्रसिद्ध है, शाहाबाद नहीं है, बल्लारपुर भी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, एक, दो और चार, चारों प्रसिद्ध है। वहीं याद रखिएगा कागज का जो पहला सफल कारखाना है वो लखनऊ में लगाया गया था। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय था? तो प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय कौन था? मयमत जो था वो प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी मयमत। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है वो प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना को लागू करने में शीर्ष पर है? तो यह कौन सा राज्य है? अब मध्य प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा कि देश में कच्चे जूट के उत्पादन और उत्पादकता में सुधार करने के लिए भारतीय जूट निगम ने किस संस्था के साथ समझौता ज्ञापन का हस्ताक्षर किया है? तो यह किसके साथ किया है? यह किया है राष्ट्रीय बीज निगम के साथ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा कि ऑनलाइन गोपनीयता समाधान प्रदाता सर्फसॉक द्वारा जारी वैश्विक शोध digital quality of life index 2020 के दूसरे संस्करण में भारत की रैंक क्या है? तो इसमें भारत की रैंक जो है वो है 57। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 57। नेक्स्ट है हमारा कि India tomorrow conversation with next generation of political leaders नामक पुस्तक के लेखक को किसने लिखा है? तो इस पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक हैं प्रदीप छिप्पर और हर्ष शाह। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट है हमारा कि जिस सूफी संत की मान्यता थी कि भक्ति सागर सॉरी हम्म चलिए क्वेश्चन कह रहा है कि जिस जिस सूफी संत की मान्यता थी कि भक्ति सागर ईश्वर के निकट पहुंचने का एक साधन है, वह कौन है? तो किनकी यह मानता थी? यह मानता थी मोइनुद्दीन चिश्ती की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Moinuddin Chishti. Next है हमारा कि अपूर्वी चंदेला ब्लैंक से संबंधित है। तो अपूर्वी चंदेला जो है वो निशानेबाजी से संबंधित हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, निशानेबाजी से संबंधित हैं। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल का तो भाग है परंतु इसके महाभियोग अधिकार अधिकरण का भाग नहीं है, तो यह कौन है? यह है राज्यों की विधानसभाएं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, राज्यों के विधानसभाएं। वहीं भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि घरेलू विद्युत तार जो है वो स्थापन मूल्यता, तो घरेलू विद्युत तार स्थापन मूल्यता जो है वो समानांतर संबंधन है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, समानांतर संबंधन है। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किस एक किस देश के साथ साझेदारी में विदेश मंत्रालय ने ASEAN Bharat network think tank के छठे गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया है? तो यह जो है वो थाईलैंड। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Thailand. Next है हमारा कि भारत में निम्नलिखित में से किस किस के योग से सुलभ मुद्रा बनती है? तो सुलभ मुद्रा जो है वो जनता के पास मुद्रा से बनती है, बिल्कुल सही है। बैंकों में जमा मांग जमा राशि से भी बनती है। उसके बाद है कि बैंकों में आवधिक जमा राशि से भी बनती है और भारतीय रिजर्व में अन्य जमा राशि से भी बनती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, एक दो तीन और चार, चारों से बनती है। नेक्स्ट है हमारा कि जिस मध्यकालीन भारतीय लेखक ने अमेरिका की खोज का उल्लेख किया है वो कौन है? तो वो किसने किया है? भारतीय मध्यकालीन लेखक पूछ रहा है, तो वो है अबुल फजल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Abul Fazl. Next है हमारा कि समदाब रेखाओं को दर्शाने वाला दैनिक मौसम मानचित्र उदाहरण है। तो यह किसका उदाहरण है? समान रेखा मानचित्र का। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, समान रेखा मानचित्र का। नेक्स्ट है हमारा कि वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है। तो वॉशिंग मशीन जो है वो अपकेंद्रण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अपकेंद्रण के सिद्धांत पर। नेक्स्ट है हमारा कि प्रतिजन ऐसा पदार्थ है, तो प्रतिजन एक ऐसा पदार्थ है जो प्रतिरक्षा तंत्र को परिवर्तित करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रतिरक्षा तंत्र को परिवर्तित करता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस किसे अशोक लवासा के इस्तीफे के बाद नए चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यह किनको बनाया गया है? राजीव कुमार को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, Rajiv Kumar को। नेक्स्ट है हमारा कि भूपर्पटी पर द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है वो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है कौन? ऑक्सीजन। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ऑक्सीजन, क्योंकि यहाँ द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में पूछ रहा है।
नेक्स्ट हमारा कि निम्नलिखित में से किस संस्थान ने प्रतिष्ठित मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी जीती है? तो यह किसने जीता है? यह जीता है पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट हमारा कि निम्नलिखित में से क्या क्या गैर योजना व्यय के अंतर्गत आते हैं? तो गैर योजना व्यय के अंतर्गत सब्सिडी भी आता है, रक्षा व्यय भी आता है, ब्याज भुगतान भी आता है और पिछली योजनाओं में निर्मित आधारित संरचना का अनुरक्षण व्यय भी आता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन चार चार आता है। नेक्स्ट है हमारा कि छिछले हैंडपंप से पानी पीने वाले लोगों को नीचे लिखे सभी रोगों होने की संभावना है सिवाय, तो उनको क्या नहीं हो सकता है? तो फ्लोरोसिस नहीं हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट हमारा कि भारत में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए? तो यह महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Mahatma Gandhi. Next हमारा कि पाक खाड़ी किनके बीच है? तो पाक खाड़ी जो है वो मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी के बीच है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी के बीच। नेक्स्ट है हमारा कि सामान्य क्रियाशील महिला के लिए प्रोटीन की उपयुक्त दैनिक मात्रा है, तो कितनी है? यह लगभग छियालीस ग्राम है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, छियालीस ग्राम। प्रोटीन की अगर बात करते हैं तो प्रोटीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो है वो जे बर्जीलियस के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट हमारा कि किस देश में स्थित माउंट सीनाबुंग ज्वालामुखी में पुनः उद्गार यानी कि विस्फोट हुआ है? तो यह कहाँ स्थित है? यह इंडोनेशिया में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इंडोनेशिया। यह देखिए, यह जो आपको घटना चक्र का बुक दिख रहा है, यह हिस्ट्री के घटना चक्र का बुक है, भारतीय इतिहास का। इस बुक से हम लोगों ने मेडिएवल हिस्ट्री यानी कि मध्यकालीन भारत और मॉडर्न हिस्ट्री, ये दोनों जो है वो ख़त्म कर चुके हैं। अब हम लोग जल्द ही एंशिएंट हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे। देखिए, घटना चक्र जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है आप लोगों के एग्जाम के लिए। आप लोग या तो बीपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं, या यूपीएसआई या Bihar si, या फिर नेक्स्ट अपकमिंग वैकेंसी जो बिहार सचिवालय की है उसका अगर एग्जाम दे रहे हैं, तो ये सब एग्जाम के लिए घटना चक्र का सीरीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो घटना चक्र का वीडियो मैं डेली नौ बजे लेकर आता हूँ। अभी एक दो दिन से मैं इधर नहीं लेके आ पा रहा हूँ, लेकिन जल्द ही आप लोगों को मंडे से ऑन बर्ड्स आप लोगों को डेली देखने के लिए मिलेगा घटना चक्र का वीडियो फिर से। तो पहले के भी वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिए, और साथ ही साथ डेली आप लोग नौ बजे इस क्लास के साथ जरूर जुड़िए। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 55, कह रहा है कि न्यायपालिका से कार्यपालिका के पृथक्करण की बात जो है वो संविधान के किस अनुच्छेद में की गई है? तो यह जो है वो संविधान के अनुच्छेद 50 में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 50 में किया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि गुवाहाटी में बाढ़ की पूर्व सूचना देने के लिए टेरी ने एवं एनडीएमए ने flood early warning system launch किया है। यह मौसम जो है वो पूर्वानुमान आधारित चेतावनी प्रणाली है जो बाढ़ की चेतावनी कितने घंटे पहले देगी? तो यह जो है वो बहत्तर घंटे पहले बाढ़ की चेतावनी दे देगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बहत्तर घंटे पहले।
नेक्स्ट है हमारा कि अठारह सौ अड़सठ में किसने जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार बताया है? तो किसने बताया है? या बताया है हेक्सले ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा कि द्रवों के उछाल संबंधी नियम का प्रतिपादन जो है वो किसने किया है? तो यह क्या है? आर्किमिडीज ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आर्किमिडीज ने। नेक्स्ट है हमारा कि फॉर्च्यून पत्रिका द्वारा जारी विश्व की 500 सबसे बड़ी कंपनियों की सूची फॉर्च्यून ग्लोबल 500 में किस कंपनी ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो किस कंपनी ने किया? वॉलमार्ट ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, वॉलमार्ट ने। नेक्स्ट हमारा कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय अशांति के जनक के रूप में जाना जाता है? तो भारतीय अशांति के जनक के रूप में जाना जाता है लोकमान्य तिलक को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब ये पूछा जाता है कि लोकमान्य तिलक को भारतीय अशांति का जनक किसने कहा था? तो सर वेलेंटाइन सिरोल के द्वारा इनको भारतीय अशांति का जनक कहा गया था। नेक्स्ट है हमारा कि शिवाजी के अष्टप्रधानों में आमत किस विभाग का प्रभा अमत जो था वो किस विभाग का प्रभारी था? तो अमत जो था वो आय व्यय का हिसाब रखने वाले विभाग का था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। सबसे जो शिवाजी के मंत्रिमंडल का जो अष्टप्रधान था उसमें सबसे महत्वपूर्ण पद होता था पेशवा। नेक्स्ट है हमारा संसार का सबसे बड़ा डेल्टा जो है वो किस नदी का है? तो संसार का जो सबसे बड़ा डेल्टा है वो तो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है। एक बार इसको देख लीजिएगा आप लोग, इस क्वेश्चन को एक बार दोबारा देख लीजिएगा, क्रॉस चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा कि तूफान को नॉर्वेस्टर भारत तूफान को नॉर्वेस्टर भारत के किस भाग में कहा जाता है? तो तूफान को नॉर्वेस्टर भारत के पूर्वी भारत में कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, पूर्वी भारत में। नेक्स्ट है हमारा कि घाटे की अर्थव्यवस्था की आवश्यकता तब महसूस महसूस होती है जब, तो यह कब महसूस होती है? जब सरकार आय व्यय का अंतर समाप्त करने में विफल हो तथा अन्य स्रोतों की पूर्ति ना कर पाए। नेक्स्ट है हमारा कि नीचे दी गई वस्तुओं में कौन सी ऐसी वस्तु है जिस पर केंद्रीय उत्पाद शुल्क नहीं लगता है? तो केंद्रीय उत्पाद शुल्क किस पर नहीं लगता है? चावल पर नहीं लगता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, चावल पे नहीं लगेगा। सीमेंट पे लगेगा, सिगरेट चीनी पे तो लगेगा ही, चावल पे नहीं लगेगा। चावल का इसे याद रखिएगा, चावल का जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो है पश्चिम बंगाल और चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है चाइना। नेक्स्ट हमारा भारत की मुद्रा प्रणाली के प्रबंधन का अधिकार किसे है? तो यह किसको है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Reserve Bank of India. Next हमारा कि राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 द्वारा गठन किया गया था, तो किसका गठन किया गया था? यह किया गया था अंतर्राज्यीय परिषद का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अंतर्राज्यीय परिषद का। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान का सबसे प्रमुख स्रोत माना गया है? तो भारतीय संविधान का सबसे प्रमुख स्रोत जो है वो भारत सरकार अधिनियम 1935 को माना गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट है हमारा कि 1931 में भारतीय क्रांतिकारी आतंकवाद के तीन प्रमुख नेताओं को फांसी दे दी गई है। ये क्रांतिकारी थे, ये आतंकवाद का तो कोई मतलब ही नहीं है। फांसी दे दी गई है, निम्नलिखित में से कौन उनमें नहीं थे? तो फांसी किन को किन को दे दी गई थी? भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दे दी गई थी, सूर्य सेन को नहीं दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, सूर्य सेन को 1931 में फांसी नहीं मिली थी। सूर्य सेन से याद रखिएगा, सूर्य सेन को मास्टर दा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि पानी आयनिक लवण का सुविलायक है, क्योंकि तो ये क्यों है? क्योंकि उसका द्विध्रुव आघूर्ण अधिक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट हमारा कि तिब्बत के पठार की समुद्र तल से औसत ऊंचाई कितनी है? तो तिब्बत के पठार के समुद्र तल से औसत ऊंचाई है चार किलोमीटर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, चार किलोमीटर। नेक्स्ट हमारा कि चावल की खेती के लिए आदर्श जलवायु परिस्थितियां हैं। तो चावल की खेती के लिए आदर्श जलवायु परिस्थितियां 100 डिग्री सेल्सियस सेंटीमीटर से अधिक वर्षा और 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट हमारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने अभिव्यक्त किया था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूंगा। तो यह किस अधिवेशन में किया था? यह किया था लखनऊ अधिवेशन 1916 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, लखनऊ अधिवेशन 1916। नेक्स्ट है हमारा कि सर्वप्रथम गर्भ निरोधक गोलियों का आविष्कार जो है वो किसके द्वारा किया गया था? तो यह जो है वो पिकनस के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, पिकनस ने। नेक्स्ट हमारा कि सुरेश रैना जो है वो किस खेल से जुड़े थे जिन्होंने अपने खेल से संन्यास ले लिया है? तो यह क्रिकेट से जुड़े हुए थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, cricket. Next है हमारा कि निम्न में से कौन सा जो है वो सुमेलित नहीं है? तुझके बाबरी, ये बाबर की आत्मकथा है, सही है। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम, सही है। हुमायूं नामा हुमायूं, ये तो गलत है क्योंकि ये गुलबदन बेगम के द्वारा लिखा गया पुस्तक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा थियोसॉफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? तो थियोसॉफिकल सोसाइटी की जो स्थापना है वो 1875 में अमेरिका में न्यूयॉर्क में किसके द्वारा किया गया था? मैडम ब्लैवत्स्की और कर्नल ऑलकॉट के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, madam Blavatsky के द्वारा। नेक्स्ट हमारा कि होम रूल आंदोलन भारत के स्वतंत्रता संग्राम के एक नए चरण के आरंभ का घोतक है था, क्योंकि क्योंकि इसने देश के सामने स्वशासन यानी कि सेल्फ गवर्नमेंट की एक ठोस योजना रखी थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा कि भारत में आर्थिक विकास अवरुद्ध रहता रहा है मुख्यतः किसके द्वारा? तो यह जो है वो अकुशल कृषि व्यवस्था के कारण, हाँ बिल्कुल रहा है। अनियमित औद्योगिकरण के कारण ये भी रहा है। पाश्चात्य सामाजिक अभिवृद्धि के कारण ये भी रहा है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट हमारा कि एक्टियोमीटर क्या है? तो यह क्या है? यह जो है वो सूर्य किरणों की तीव्रता मापने वाला एक यंत्र है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट है हमारा कि गुप्तकालीन मंदिर निर्माण कला के संदर्भ में कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है, यह पूछ रहा है। इस कला में मंदिरों की ऊंचाई प्राय कम होती है और छतें सपाट होती थी, यह सही है। इस काल में मंदिरों के भवन पत्थरों या छोटी छोटी ईंटों से बनते थे, ये भी सही है। मंदिरों का विभाजन दो खंडों में था, गर्भगृह एवं मंडप, ये भी सही है। इस काल में मंदिरों में शिखरों का प्रयोग बहुत होता था, यह गलत है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा कि बिहार में काटी ताप विद्युत उत्पादन एवं वितरण का स्वतंत्रता पूर्ण दायित्व किस पर था? तो यह किस पर था? आ, मतलब मुजफ्फरपुर है पे है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D Muzaffarpur. Next है हमारा कि बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो सर सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जो जिला है वो है शिवहर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D Sheohar. Next है हमारा अशोक लवासा ने किस संवैधानिक पद से इस्तीफा दे दिया है? तो अशोक लवासा जो है वो भारत के चुनाव आयोग से इस्तीफा दे दिए हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी और फिर इनके जगह पे राजीव कुमार को लाया गया है। नेक्स्ट हमारा कि विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है। तो विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है कोटापैक्सी पर्वत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट हमारा कि विश्व में सबसे विशाल मरुभूमि कौन सी है? तो सबसे विशाल मरुभूमि कौन है? सहारा मरुभूमि यानी सहारा मरुस्थल। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए सहारा मरुस्थल। नेक्स्ट हमारा कि भारत में आर्थिक उदारीकरण का प्रेरक जो है वो किसे माना जाता है? तो यह डॉक्टर मनमोहन सिंह को माना जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C doctor Manmohan Singh को। नेक्स्ट हमारा कि फॉलिक अम्ल जो है वो किस धातु के अपचयन में सहायक है? तो फॉलिक अम्ल जो है वो लोहा धातु के अपचयन में सहायक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी लोहा। नेक्स्ट है हमारा कि पाब्लो पिकासो की कला शैली का क्या नाम है? तो पाब्लो पिकासो की कला शैली का नाम है क्यूबिज्म। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो क्यूबिज्म शैली के नाम से जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा कि लीची उत्पादन में बिहार का देश में कौन सा स्थान प्राप्त है? तो यह जो है वो देश में पहला स्थान प्राप्त है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पहला। नेक्स्ट हमारा ईख यानी कि गन्ना के पौधे जो है वो प्रायः कायिका प्रबंधन द्वारा संवर्धित करने का कारण क्या है? तो यह है कि अनुवांशिक गुणवत्ता बनाए रखना संभव होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा कि स्टेम सेल द्वारा किस प्रकार की कोशिकाएं जो है वो उत्पन्न की जा सकती है? तो यह जो है वो किसी भी प्रकार की की जा सकती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, किसी भी प्रकार की किया जा सकता है। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में चीन की वह नदी कौन सी है जिसे पीली नदी यानी कि येलो रिवर के नाम से जाना जाता है? तो यह जाना जाता है होंगहो नदी को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होंगहो नदी को। नेक्स्ट हमारा महात्मा गांधी ने अपना असहयोग आंदोलन क्यों वापस ले लिया था? तो यह चौरी चौरा की घटना हो गई थी, उसके बाद इन्होंने अपना असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी चौरी चौरा की हिंसक घटनाओं के कारण।
नेक्स्ट हमारा कि स्टेनलेस स्टील कैसा पदार्थ है? तो स्टेनलेस स्टील जो है वो धात्विक मिश्रण पदार्थ है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, धात्विक मिश्रण पदार्थ है। स्टेनलेस स्टील में क्रोमियम तथा निकल रहता है जो कि जंग प्रतिरोधी होता है। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से किसे भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी कि सेवा सेबी के कार्यकारी निदेशक यानी ईडी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यह किनको नियुक्त किया गया है? यह जीपी गर्ग को नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट हमारा कि ग्रीष्मकालीन मानसून जो है वो किस क्षेत्र में सर्वप्रथम पहुंचता है? तो यह जो है वो पश्चिमी घाट में सर्वप्रथम पहुंचता है, क्योंकि ग्रीष्मकालीन मानसून जो है वो अरब सागर शाखा पहले चलती है और शक्तिशाली है और पश्चिम घाट को पार करने में उसकी शक्ति जो है वो घट जाती है। तो अधिकतर वर्षा जो है वो पश्चिमी घाट पर ही हो जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, पश्चिमी घाट पर। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को ऐसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। आप अभी तक इस चैनल Ab padhega india पे नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.